नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका अपना रोहित त्रिपाठी। हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड की टॉप फाइव न्यूज़ के बारे में। चलिए दोस्तों, बगैर किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात करते हैं आर्यन खान की। जी हाँ दोस्तों, आर्यन खान ने किया फिल्म पारी शुरू करने का फैसला। जी हाँ दोस्तों, उनके इस फैसले से उनके माता-पिता बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। शाहरुख खान और गौरी खान ये दोनों बहुत ही खुशी के मारे गदगद हैं। अब बात करते हैं इसी में दूसरी न्यूज़ के बारे में। दूसरी न्यूज़ है नो एंट्री, जो कि सलमान खान की Movie थी नो एंट्री, जिसका कि सीक्वल बनने जा रहा था, लेकिन अब मानो वो ठंडे बस्ते में चली गई है। जी हाँ, सन 2023 के आखिरी में नो एंट्री फिल्म के सीक्वल की तैयारी चालू होने वाली थी, लेकिन सलमान खान काफ़ी बिजी थे और अपने नए प्रोजेक्ट में वे लग गए थे, जिसलिए नो एंट्री को वो समय नहीं दे पाए, अपनी टाइम और डेट नहीं दे पाए, जिस कारण अब नो एंट्री Movie ठंडे बस्ते पे जाते हुए दिख रही है। दोस्तों अब बात करते हैं तीसरी न्यूज, दृश्यम टू। दृश्यम टू के आगे पस्त हुई भेड़िया Movie. अब जल्द ही दृश्यम टू Movie 300 करोड़ का आंकड़ा छू सकती है। RRR movie ने दोस्तों एक और इतिहास रच दिया है। जी हाँ दोस्तों, RRR movie को मिला है बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म अवार्ड दोस्तों, और ये एक नया इतिहास इस Movie ने रच दिया है। अब बात करते हैं काजोल की। काजोल ने अभी हालिया बयान दिया था कि मेरी बेटी निशा देवगन के पूरी दुनिया में फैन है। दोस्तों ये थी बॉलीवुड की टॉप फाइव न्यूज़। दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिए, हम आपके लिए ऐसी वीडियो और लाते रहेंगे। दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।